हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बिनी और आप देख रहे हैं TheHopeStory. और आज का video है बहुत ही स्पेशल video, क्योंकि इस video के अंदर मैंने यूज़ किया है इस Anarkali को कुछ फेस्टिव looks को क्रिएट करने के लिए। जी हाँ, मैंने इसी Anarkali से क्रिएट की हैं सारी फेस्टिव looks जिन्हें आप यूज़ कर सकते हैं आगे आने वाले फेस्टिवल सीजन में। तो चलिए सीधा चलते हैं आपकी Style की जर्नी में आगे। तो फर्स्ट लुक के लिए मैंने सिंपली यहाँ पर यूज़ किया है अपना एक बनारसी दुपट्टा, क्योंकि ये सूट है येलो कलर में तो फ्यूशिया पिंक कलर के दुपट्टे ने इसको काफ़ी कॉम्प्लीमेंट किया। तो जो भी आपके बनारसी दुपट्टाज हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं अनारकलीज के साथ, जब भी आप उनको देना चाहते हैं एक फॉर्मल लुक। वैसे ये जो Anarkali है ये है कॉटन मटेरियल में, बहुत ही अच्छा घेरा है। इसे मैंने विरासत ब्रांड से मंगवाया था Amazon से। मैं सारी एक्सेसरीज और आउटफिट्स की डिटेल्स जो मैं दे सकूंगी वो आपको ज़रूर दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेक कर लीजिएगा। मैंने इसको सिंपली अपने एक येलो प्लाजो के साथ पहना है और गले में पहनी है एक अफगानी चोकर। आ, क्योंकि ये चोकर में सिल्वर एंड गोल्ड दोनों कलर्स हैं तो ये काफ़ी चीज़ों के साथ जो है मैं Style कर लेती हूँ। और इसे मैंने एक Instagram स्टोर से मंगवाया था। लुक को मैंने वैसे काफ़ी सिंपल रखा है, अपने बालों को स्ट्रेट रखा है। Makeup भी मैंने बहुत ज़्यादा लाउड नहीं किया है इस लुक के लिए, क्योंकि इस लुक का हाईलाइट मैं बनाना चाहती थी अपने बनारसी दुपट्टा को। लुक को मैंने कंप्लीट किया है अपनी गोल्ड मेटालिक फुटवेयर और गोल्ड क्लच के साथ। तो सेकंड लुक में मैं क्रिएट करना चाहती थी बोहो वाइब्स, तो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है अपनी जंग Jewellery के स्टेटमेंट पीसीस को। मैंने यहाँ पर एक स्टेटमेंट रिंग पहनी है और एक नेक पीस पहना है और Style किया है इस Anarkali को डेनिम जैकेट के साथ। डेनिम जैकेट ने इसे काफ़ी ज़्यादा इंडो वेस्टर्न लुक दिया, काफ़ी केयर फ्री लुक है। आप किसी भी डे फंक्शन के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो या जब भी आप क्राउड में थोड़ा डिफरेंट लगना चाहते हो आप इस लुक को यूज़ कर सकते हो। लुक को मैंने कंप्लीट किया जुत्तीस के साथ और क्योंकि इस Anarkali में अंदर कॉटन की लाइनिंग है तो इसलिए मैंने सिर्फ यहाँ अंदर साइकिलिंग शॉर्ट्स पहनी है और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल थी मैं इस लुक में। लुक को मैंने कंप्लीट किया है एक मल्टी कलर के हैंडबैग के साथ, जिसको आप काफ़ी सारे पहले के वीडियोस में देख चुके हैं। मैंने इस हैंडबैग को जनपद से ख़रीदा था और मैं इसे काफ़ी यूज़ करती हूँ अपनी आउटफिट्स में। और नेक्स्ट लुक के लिए यूज़ किया मैंने अपना इंडिगो श्रग। मैंने इस येलो Anarkali के ऊपर पहना है अपना इंडिगो श्रग और मैंने आ, कोशिश की है कि स्लीव्स में जो येलो कलर है Anarkali का वो हल्का हल्का नज़र आए, जिससे जो ये श्रग है वो बिल्कुल पार्ट लगे इस Anarkali का।
आ, इस इंडिगो श्रग को आप पहले कई बार मेरे पहले के कई वीडियोस में देख चुके हैं, मैं इसे काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती हूँ और ये लुक काफ़ी अच्छा है उन लोगों के लिए जो प्लस साइज़ हैं या जिनके साइड बल्जेस हैं। तो ऐसे श्रग्स जो होते हैं बहुत हेल्प करते हैं आपको अपने एक्स्ट्रा फ्लैश को छुपाने के लिए। इस लुक को मैंने कंप्लीट किया है बहुत सारी जंक Jewellery के साथ, साथ में मैंने पहनी है अपनी इंडिगो जुत्तीज और साथ में मल्टी कलर बैग लिया है। अगर आप लोगों ने नोटिस किया हो तो मैं हमेशा इंडिगो के साथ इस मल्टी कलर बैग को यूज़ करती हूँ, क्योंकि जब भी आप इंडिगो यानी कि एक न्यूट्रल कलर के साथ कुछ भी ब्राइट कलर की एक्सेसरीज़ को यूज़ करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करता है इंडिगो कलर को। तो ऐसी एक्सेसरीज़ में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जो कि मल्टी कलर हो, जिसमें जो फ्यूशिया कलर हो, रेड कलर हो या येलो कलर हो, काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हो। और नेक्स्ट लुक है उन लोगों के लिए जिनको चाहिए बिल्कुल सिंपल सोबर एलिगेंट ड्रेसिंग। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है अपना क्रीम कलर का कॉटन क्रश दुपट्टा, जिसे मैंने दिल्ली की एक लोकल मार्केट से लिया था और ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं था, लेकिन ये मुझे बहुत ज़्यादा काम आता है समर्स के अंदर। लुक काफ़ी वाइब्रेंट हो गई इसको कैरी करने से और मैंने इस लुक को कंप्लीट किया है पर्ल की एक्सेसरीज़ के साथ। मैंने यहाँ पर पर्ल की चोकर पहनी है और पर्ल का ही हैंड क्लच जो है यूज़ किया है इस लुक में। मैंने एक ट्रेडिशनल स्लिपर्स पहनी है जो मेरी काफ़ी सारी आउटफिट्स के साथ जो है चल जाती हैं और एक एलिगेंस जो है ऐड कर देती हैं किसी भी लुक में। और नेक्स्ट आउटफिट Style की है मैंने उन लोगों को ध्यान में रखते हुए जो क्राउड से अलग लगना चाहते हैं। ये मेरी one of the favourite look है और यहाँ पर मैंने पहनी है आ, गले में ज़ारा की चेन जो मेरी रीसेंट परचेस है ज़ारा से, और मैंने यहाँ पर अपना ये पिंक ब्लेज़र जो है पहना है। इसे भी मैंने ज़ारा से लिया था और आप इसे पहले के भी वीडियोस में देख चुके हैं। मैं काफ़ी ज़्यादा इसे Style करती हूँ अलग अलग तरीक़ों से। मैंने इस येलो Anarkali के ऊपर ये पिंक ब्लेज़र पहन लिया है और साथ में मैंने यूज़ की हैं गोल्ड मेटेलिक एक्सेसरीज़। तो मैंने इस क्लच की ही जो चेन है उसे निकाल लिया है और उस चेन को यूज़ किया है एज अ बेल्ट इस आउटफिट के साथ। मैं मल्टीपल टाइम्स अपने क्लच की जो चेन्स होती हैं उन्हें एज अ नेक पीस भी यूज़ करती हूँ, उन्हें एज अ बेल्ट भी यूज़ करती हूँ और क्लच के साथ तो यूज़ करती ही हूँ। तो काफ़ी तरीक़ों से आप यूज़ कर सकते हैं ऐसी चेन्स को, ये बहुत ज़्यादा काम आ जाती हैं। मैंने यहाँ पे गोल्ड फुटवेयर भी पहने हैं and I am damn sure कि ये जो लुक क्रिएट हुआ है यहाँ पर, इसे आप दिवाली पार्टीज़ में यूज़ कर सकते हो, रिसेप्शन मेहंदी के फंक्शंस में भी यूज़ कर सकते हो। और आप अपने अनारकलीज के साथ इस तरीके से अपने ब्लेजर्स को यूज़ कर सकते हो विंटर्स में, जो आपको ठंड से भी बचाएंगे ऑफ कोर्स। और नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए आपको यूज़ करनी है कोई सी भी ट्रेडिशनल जैकेट, जैसे आप मिरर वर्क की जैकेट यूज़ कर सकते हैं, लाइक कश्मीरी वर्क की जैकेट को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ये जो मेरी जैकेट है इसे मैंने जीके के एक बुटीक से लिया था and it was quite over priced. पता नहीं मैंने इसे क्यों ख़रीद लिया था, लेकिन ये काफ़ी खूबसूरत लगती है पहनी हुई। इसके ऊपर इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट्स बने हुए हैं, काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी कॉम्प्लीमेंट किया इसने येलो कलर के Anarkali को। मैंने बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक्सेसराइज नहीं किया है, दो स्टेटमेंट पीसेस को कैरी किया है। एक तो कुंदन के मैंने इयररिंग्स पहने हैं और साथ में कुंदन की रिंग पहनी है और साथ में मैंने यहाँ पर अपनी क्रीम कलर की ट्रेडिशनल फुटवेयर पहनी है। मल्टीपल तरीकों से जब आप किसी एक आउटफिट को यूज़ करना चाहते हैं तब आपको श्रग्स और जैकेट्स जो होते हैं ऐसे पीसेस बहुत काम आते हैं। लुक को मैं काफ़ी ट्रेडिशनल ही रखना चाहती थी, इसलिए हेयर Style भी मैंने काफ़ी ट्रेडिशनल सा बनाया है और साथ में मैंने यहाँ पर कैरी किया है अपना पर्ल का ये क्लच, जिसे आप I am sure देख देख कर काफ़ी थक चुके हैं। और अगर आपको इसकी डिटेल्स चाहिए तो वो आपको मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और नेक्स्ट लुक के लिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पर आ, अपना ये बंधेज का ब्लू कलर का दुपट्टा। और मैं यहाँ ज़रूर ऐड करना चाहूँगी कि मैंने इस दुपट्टा को Amazon से मंगवाया था, लेकिन समहाउ जब मैं इसको अपने किसी भी स्ट्रेट सूट के ऊपर कैरी करती हूँ तो मुझे इसकी जो लेंथ है वो थोड़ी सी कम लगती है। लाइक अगर मैं इसे लेफ्ट साइड पर लेती हूँ तो तो लेंथ ठीक लगती है, लेकिन जब मैं इसको दोनों तरफ फैला कर लेना चाहती हूँ तो इसकी जो लेंथ है वो कम आती है। तो यहाँ पर इसने सॉल्व किए हैं मेरे दो पर्पस। मैंने इसको स्ट्रेट अवे आगे ले लिया है और यहाँ पर बेल्ट मैंने दोबारा से अपने क्लच की चेन को यूज़ किया है। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसे दुपट्टे हो जिनकी लेंथ कम हो तो उनको आप बिल्कुल Style कर सकते हैं किसी भी स्ट्रेट सूट या Anarkali के साथ, क्योंकि ब्लू और येलो का जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी हिट कॉम्बिनेशन रहता है और ये काफ़ी ज़्यादा इंडियन स्किन टोन को भी कॉम्प्लीमेंट करता है। लुक को मैंने कंप्लीट किया है अपने कुंदन के इयररिंग्स के साथ और कुंदन की ही रिंग पहनी है। लुक को मैंने कंप्लीट किया है अपनी गोल्ड फुटवेयर के साथ और साथ में मैंने लिया है अपना gold and silver clutch. And believe me look बहुत अच्छा लग रहा था और दिल में ये तसल्ली भी थी कि ये जो दुपट्टा है इसे मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ कर लिया है। और नेक्स्ट लुक के लिए मैंने यूज़ की है अपनी ये लहरिया साड़ी, जिससे मैंने क्रिएट की थी तीज लुक। अगर आपने वो video नहीं देखा है तो वो एक मस्ट वॉच video है। इस video के बाद आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। मैं इस video के एंड में उसका लिंक आपको दे दूंगी। आपको इस साड़ी को ड्रेप करते वक्त यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि जो फॉल का हिस्सा है उसे आपको साड़ी को आधा कर कर छुपा देना है और नॉर्मली उसके बाद आपको इस हाफ साड़ी की प्लीट बनानी है बहुत ही सिंपल तरीके से। आप जिस तरीके से भी प्लीट बनाना चाहें आप बना सकते हैं। सिर्फ पर्पस ये है कि जो प्लीट हो वो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए, यानी कि जब आप उसे शोल्डर्स पर लें तो वो सिर्फ आपके शोल्डर्स को कवर करे, शोल्डर्स से बाहर ज़्यादा ना जाए। और ख़ासकर जिन लोगों के शोल्डर्स काफ़ी ब्रॉड हैं तो उन्हें स्पेशल अटेंशन देनी है कि वो प्लीट्स को जो है थोड़ा सा छोटा बनाएं। मैंने यहाँ पर दोबारा से बेल्ट पहनी हुई है आ, अपने क्लच की ही चेन की। और अब मैंने अपने जो इस साड़ी को अपने लेफ़्ट शोल्डर पर ले लिया है और इस साड़ी की ड्रेप को मैंने उस बेल्ट के अंदर डाल दिया है नीटली। आपको ये ध्यान रखना है कि जो ये ड्रेप है लेफ्ट साइड पर, ये आपके फुटवेयर से टच होनी चाहिए, ज़मीन से नहीं, लेकिन हाँ फुटवेयर से ज़रूर टच होनी चाहिए, यानी कि ये आपके Anarkali से लंबी आनी चाहिए। और उसके बाद जितनी भी साड़ी मेरे पास बची हुई है उसको मैं प्लीट करूंगी दोबारा से खुले तरीके से, जैसे आप मेरे को देख रहे हैं। और इसको आपको साड़ी के Style में प्लीट करके टक कर लेना है अपनी इस चेन के अंदर। तो ड्रेपिंग जो है वो तो बहुत ही अच्छे तरीके से हो गई है, काफ़ी नीटली हो गई है, लेकिन फ्रैंकली लुक को क्रिएट करने के बाद मुझे एक कमी लग रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि जितना खूबसूरत ये लुक लग रहा है, आउटफिट लग रहा है, लेकिन मेरी एक्सेसरीज इसको कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रही हैं। तो मैंने चेंज किया अपनी एक्सेसरीज़ को और मैंने पहना ये यहाँ पर ट्रेडिशनल चोकर, जो कि मेरी रीसेंट परचेज़ है इस फेस्टिवल सीज़न के लिए। और इस चोकर ने पूरी आउटफिट के लुक को चेंज कर दिया और अब ये लुक कम्प्लीटली तैयार है किसी भी वेडिंग को अटेंड करने के लिए, किसी भी बड़ी पार्टी को अटेंड करने के लिए। काफ़ी खूबसूरत और वाइब्रेंट लुक है। आप इसे किसी भी Anarkali के ऊपर जो है Style कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप ऐसी साड़ीज़ को भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जो अगर अनफॉर्चुनेटली जल गई हैं या उनका कोई धागा खिंचा हुआ है, क्योंकि इस ड्रेप के अंदर ऐसी साड़ीज़ जो होती हैं बहुत ही नीटली आप हाइड कर पाएंगे ऐसे फ्लॉज को। तो आप ऐसी साड़ीज़ को भी यूज़ कर सकते हैं। और लेकिन लहरिया आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, तो मुझे लगा कि मैं अपनी लहरिया साड़ी को ही यूज़ करती हूँ इस येलो Anarkali के साथ। And here is the complete look and I was feeling super super happy with this look. और लुक को मैंने कंप्लीट किया है अपने पर्ल के क्लच के साथ और लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और आपको ये लुक कैसा लगा आपको ज़रूर बताना है मुझे कॉमेंट बॉक्स में। और नेक्स्ट लुक के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है अपना ये ज़ारा का ब्रालेट। फ्रैंकली आपको बताऊं तो मैंने इसको सेल में ख़रीद लिया था, लेकिन ख़रीदने के बाद मैं बहुत ज़्यादा पछताई क्योंकि इसका जो नेक है काफ़ी ज़्यादा डीप है और मैं इसे पहन नहीं पाती हूँ। लेकिन मैंने यहाँ पर इसको यूज़ किया अपने इस येलो Anarkali के साथ एंड आप देख रहे हैं कि ये कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आप अपने किसी भी ऐसे टॉप को जिसकी नेकलाइन जो हो आपको अप्रोप्रिएट ना लगती हो या आप कॉन्फिडेंट ना फील करती हो पहनने में, तो आप इस तरीके से यूज़ कर सकती हैं। मैंने यहाँ पर ब्लू फुटवेयर्स पहने हैं जिसने काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट किया मेरे पूरे इस लुक को। और मैंने साथ में ही कैरी किया है अपना ये ब्लू एच एन एम का हैंडबैग। लुक काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडी है और आप इसे आने वाले सीज़न में कार्ड पार्टीज़ के लिए या किसी भी डे फंक्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी पेपी जो है ये लुक क्रिएट हुआ और काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड थी मैं इस लुक से। और अगर आप ध्यान देंगे तो मैंने यहाँ पर कुछ भी Jewellery जो है यूज़ नहीं करी है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं इस ब्लू कलर को ही सिर्फ हाईलाइट रखूं इस पूरी लुक का और बिल्कुल भी कंफ्यूजिंग ना बनाऊं इस लुक को, लेकिन आप ज़रूर पहन सकते हैं कुछ छोटे मोटे इयररिंग्स ऐसे लुक के साथ। नेक्स्ट लुक क्रिएट की है मैंने अपनी रॉ सिल्क की हैवी एम्ब्रॉयडर्ड, आप इसे जैकेट भी कह सकते हैं, ब्लाउज भी कह सकते हैं। बेसिकली ये मेरी बिटिया की एक ड्रेस की जैकेट है जिसे उसने धोती के साथ पहना था हमारे घर की एक वेडिंग में। काफ़ी हैवी ये जैकेट है और जब मैंने इसको पहना इस Anarkali के साथ तो ये एक ऐसा लुक क्रिएट कर रही थी कि जैसे मैंने काफ़ी घेरे वाला लहंगा पहना हुआ है और ये लहंगा चोली है, तो काफ़ी जो है अच्छा लुक क्रिएट हुआ इसको यूज़ करके। आप बिल्कुल कोई भी आपकी ऐसी चोली हो अगर जो कि लेंथ में लंबी हो तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है Anarkali के साथ, जबकि Anarkali में इतना घेरा होता है। और इस Anarkali की मुझे सबसे अच्छी बात यही लगती है कि इसका घेरा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। वैसे Amazon पर इसमें और भी कलर्स हैं जो अवेलेबल हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। मैंने इस लुक को काफ़ी इंडो वेस्टर्न Style में रखा है, इसलिए मैंने यहाँ पर पहनी है अपनी ब्लैक फुटवेयर, लेकिन आप बिल्कुल यहाँ पे ब्लैक पजामी पहन सकते हैं और लुक को ट्रेडिशनल बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुंदन के इयररिंग्स पहने हैं जिसने काफ़ी कॉम्प्लीमेंट किया इस ओवरऑल लुक को। लुक को मैंने कंप्लीट किया है अपने वुडन बॉक्स क्लच के साथ, जो काफ़ी कॉम्प्लीमेंट कर रहा था इस जैकेट के एम्ब्रॉयडरी वर्क को। एंड नेक्स्ट लुक आपके लिए थोड़ा सा सरप्राइजिंग होगा। आ, मैंने यहाँ पर यूज़ किया है अपना ये पर्ल का हेयर बैंड जो आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में भी है, और मैंने यहाँ पर पर्ल की चोकर पहनी है। और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है अपनी प्रिंटेड रेयॉन की स्कर्ट को। आपको ध्यान ये देना है कि जब भी आप इस Anarkali के अंदर कोई भी शरारा पहने या अगर आप पहने कोई स्कर्ट तो उसमें बहुत ज़्यादा घेरा नहीं होना चाहिए, नहीं तो अगर आपकी बॉडी पर अगर थोड़ा सा भी वेट ज़्यादा है तो आप अपने बिल्कुल साइज से डबल लगने लगते हैं। तो ये जो रेयॉन की स्कर्ट है काफ़ी ज़्यादा पतले फैब्रिक में है और ग्रे कलर में इसके ऊपर सिल्वर जो है प्रिंट हुआ हुआ है, फॉइल प्रिंट हुआ हुआ है। मैंने इस video में पूरी कोशिश की है कि मैं इस Anarkali के साथ ऐसे पीसेस को यूज़ करूं जो जनरली हम सबके पास होते हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं उनको मिक्स एंड मैच करना, तो उन्हें आप ज़रूर यूज़ कर पाएंगी कुछ डिफरेंट आउटफिट क्रिएट करने के लिए। इस लुक को मैंने दोबारा से कंप्लीट किया है अपने पर्ल के क्लच के साथ। और इस video की आपकी कौन सी फेवरेट लुक है मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में।
तो कैसी लगी आपको ये सारी लुक्स? और मुझे पूरी उम्मीद है कि आगे आने वाले फेस्टिवल सीजन में आप ज़रूर यूज़ करेंगी अपने पुराने अनारकलीज को मल्टीपल स्टाइल्स में। अगर आज की मेरी मेहनत आप तक पहुंची है और आप इस चैनल पर नई हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये video अगर अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट video में। Till then keep going and keep growing.